मित्रों, एक प्रश्न है, क्या graha दशा, जादू टुना, भूत प्रेत इत्यादि जो कहते हैं बाहरी upari prabhav पड़ता है मनुष्य के ऊपर, तो ये बात इतने सत्य है कि जगह जगह पर ऐसे बाधा पंछाने वाले बाबा, ओझा, झांकरी न जाने कितने बैठे हैं और ये चल रहा है। तो क्या सच में ऐसे ही मनुष्य को upari prabhav जैसी कुछ चीज़ पड़ती है? इस पर हम आज बात करेंगे। तो इसमें पहले ये बात समझे, हम पर बाह्य प्रभाव पड़ता है। पहली बात, बाह्य प्रभाव हम पर पड़ने का अर्थ ये है कि बाहर कुछ भी घटना हुई तो उससे हम अगर प्रभावित हो जाते हैं तो हम पर बाहरी प्रभाव पड़ा। दैनिक जीवन में भी हम देखें बाहरी प्रभावों से जीते हैं। अगर कहीं कुछ घटना घट गई तो हमारे भीतर उसका प्रभाव पड़ जाता है, हम भयभीत हो जाते हैं, दुखित हो जाते हैं, चिंतित हो जाते हैं। हमारे फैमिली में व हमारे आफंती के परिवार में कुछ दुर्घटना हो गया, किसी की डेथ हो गई, तो हम पर उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, बहुत दुखी और चिंतित हो जाते हैं। इतना इतना ही नहीं, छोटी-छोटी बात पर हम पर असर डालती है। रास्ते में चल रहे हैं, कोई आपको देख के हंस रहा है, उसका भी आप पर प्रभाव पड़ जाता है। आप चिंतित हो जाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं, ये सोचते हैं कि वो आदमी ने मुझ पर देख के क्यों हंसा। कोई बात कर रहा है तो उसका भी आप पर प्रभाव पड़ता है। आप सोचते हैं कि उसने मुझे मे, मेरी बात उसने क्यों की। कुछ कह दिया आपको किसी ने तो आप कहोगे उसने मुझे ऐसा क्यों कहा। तो इसलिए बाहरी प्रभाव तो दिन भर हमारे भीतर होती रहती है, इसीलिए बाहर की प्रभाव हमारे भीतर पड़ेगी, ये बात सच है, है ना। सिंपल तरीके से हमने इसको जाना कि कहीं कुछ होता है, जैसे कि आपको किसी ने बुरा कह दिया और आपको उस पर प्रभाव पड़ेगा, आप चिंतित हो जाओ जाएंगे, क्रोधित हो जाएंगे। आपके भीतर का जो क्रोध है उसकी चाबी बाहर किसी के हाथ में है, वो कुछ कह देगा तो वो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। आपके भीतर का भय, उसका चाबी किसी दूसरे के हाथ में है, वो कुछ दिखा देगा आपको, कोई बात कहेगा तो स्टार्ट हो जाएगा। तो हमारे भीतर जो भी चीज़ें हैं उनकी चाबी बाहर के लोगों के हाथ में है, बाहर की परिस्थितियों पर है, इसलिए बाहरी प्रभाव या upari prabhav हम पर पड़ता है।
और इस बात को हम सूक्ष्म तरीके से समझें। आप जिसकी संगत करते हो उसका भी आप पर प्रभाव पड़ता है। आप एक गलत व्यक्ति के साथ बैठते हो जिसकी एनर्जी नेगेटिव है, वो नेगेटिव तरीका से सोचते हैं, तो भी आपका उस पर असर पड़ेगा, आप भी उसी के जैसे हो जाओगे। आप किसी साधु संत और अच्छे आदमी के साथ बैठोगे तो उसका आनंद, प्रेम, पॉजिटिव एनर्जी वो आपके ऊपर प्रभाव डालेगी। इसलिए सत्संग का इतना बड़ा अर्थ है अध्यात्म में। सत्संग को ही बताया गया कि वही एकमात्र मार्ग है अध्यात्म में आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि आप तो बाहर के प्रभावों से जीते हैं और बाहर बहुत गलत व्यक्ति हैं, गलत पॉजिटिव नेगेटिव एनर्जी होती हैं, तो उनके साथ ही ज़्यादा आपका उठना बैठना मिलना होगा, तो उसका आप पर प्रभाव पड़ेगा और आप वो भी, आप भी वैसे ही हो जाओगे। तो मार्ग क्या है कि आप ऐसे व्यक्ति के साथ संगत करो जहाँ से आपको पॉजिटिव एनर्जी का प्रभाव पड़े, जहाँ पर शांति आनंद का आप पर प्रभाव पड़े, ज्ञान का बोध का आपका प्रभाव पड़े। तो फिर गुरु का संगत करने का यही अर्थ है। और इसी बात को हम सूक्ष्म रूप में जाएंगे। अगर कहीं पर किसी आदमी ने, वो बहुत दूर है, आपके पास नहीं है, तो भी उसने आपके बारे में कुछ बुरा सोच लिया तो भी आपके ऊपर उसका प्रभाव पड़ेगा। इसी को कहते हैं ये जादू टोना कर दिया इत्यादि, है ना। जैसे बच्चे को कहते हैं कि किसी की नज़र न लग जाए, जो सुंदर होते हैं, जो कोमल होते हैं, किसी की सफलता प्राप्त हो गई तो हम कहते हैं किसी की नज़र न लग जाए। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि आप सुंदर हो, सफल हो गए तो आपको देख के ईर्ष्या करने वाले बहुत हैं। वो आपके प्रति ईर्ष्या के भाव से, जलन के भाव से आपको सोचेंगे, आपके प्रति ऐसा भाव करेंगे तो वो भाव आप पर प्रभाव डालेगा। ऐसी ही बात है जैसे किसी ने गाली दे दिया आपको तो आप पर उसका प्रभाव पड़ ही जाता है, आप क्रोधित हो ही जाते हो। मगर किसी ने मुख से गाली नहीं दी, मन मन में गाली दी तो भी उसका प्रभाव पड़ेगा, है ना। आपको मन मन में किसी से, किसी ने ईर्ष्या किया तो ये क्या होता है, विचारों का जगत अदृश्य होता है।
और हमारे पास जो मन है वो हमारा निजी मन नहीं है, वो मन बाहर के समाज के कारण निर्मित है। अगर हमारा अपना मन होता तो उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, मगर वो मन समाज के द्वारा निर्मित हुआ है। वो जो लैंग्वेज है, जो विचार है ना हमारे भीतर, वो विचार हमारे अपने नहीं है, हमने वो समाज से सीखा है ना, दूसरे से सीखा है। और वो समाज में बहुत पहले से वो लैंग्वेज चलती आ रही है और वो सभी की साझा है। लैंग्वेज साझा होती है, किसी एक व्यक्ति की अलग नहीं होती। और उसका जो शब्द आपके मन में विचार जो चलते हैं, वो विचार वही विचार है जो समाज का है, जो पहले से चलता आ रहा है। तो हमारे, हमारा जो मन है, वहाँ पर जो चलने वाले विचार है, वो विचार खुद ही बाहर से आया हुआ है, इसलिए उस पर बाहर का प्रभाव पड़ेगा। क्योंकि जो चीज़ बाहरी होगी, बाहर से निर्मित हुई होगी, तो उस पर बाहर का प्रभाव पड़ेगा, आप पर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। मगर इसके लिए आपको विचार से ऊपर उठना होगा, निर्विचार होना होगा। अगर आप निर्विचार हो गए तो आप पर किसी चीज़ का भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। मन तक पड़ेगा, आप तो मन नहीं हो। इसलिए जो ध्यान करते हैं उन पर किसी भी चीज़ का प्रभाव नहीं पड़ता, न ग्रह नक्षत्र का प्रभाव पड़ता, न जादू टूना मंत्र का प्रभाव पड़ता, न किसी भूत प्रेत का साया इत्यादि का प्रभाव पड़ता, ना किसी का बुरा नज़र उस पर पड़ता। इसलिए इन सब बाह्य प्रभावों से बचना चाहते हो तो आप मन से ऊपर उठ जाओ, निर्विचार हो जाओ, ध्यान करने लगो। ध्यान करोगे तो आप पर किसी का भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि ध्यान में आप उस जगह चले जाओगे जहाँ विचार ही नहीं होगा। और ये जो भी प्रभाव पड़ता है वो कहाँ पड़ता है? वो विचार पर पड़ता है, पदार्थ पर पड़ता है, है ना? पदार्थ पर असर पड़ता है और आत्मा पदार्थ तो है ही नहीं, इसलिए आत्मा पर किसी का भी प्रभाव नहीं पड़ता। आत्मा शुद्ध है, निर्मल है, वो मन नहीं, विचार भी नहीं। इसलिए जो आदमी के भीतर, जिस आदमी के भीतर निर्विचार की क्षमता ज़्यादा होती है, उसको ये बाह्य प्रभावों का असर कम पड़ता है, है ना। इसलिए देखे, सभी आदमी को सभी किस्म का प्रभाव नहीं पड़ता। कोई आदमी है, किसी को भूत प्रेत लग जाता है, एकदम से वो भूत प्रेत उसके अंदर चढ़ के वो कंपन करने लगता है और बोलने लगता है। मगर एक किसी आदमी को भूत प्रेत का कोई भी मतलब नहीं होता है।
है ना। किसी को छोटी सी बात भी ज़्यादा प्रभावित कर जाती है, किसी को प्रभाव नहीं, नहीं कर जाती। तो इसका अर्थ यही है कि आप अपने भीतर आपकी चेतना कितने ऊपर उठी हुई है। जितना नीचे आप मन के नीचे हो उतना आप, आप पर असर पड़ेगा, जितना आप मन के ऊपर हो उतना आप पर कम असर पड़ेगा। जैसे जो लोग पागल होते हैं उनको छोटी-छोटी बात भी असर पड़ जाती है, या जिनको छोटी-छोटी बात असर डाल देती है वो पागल हो जाते हैं। जो पागल आदमी होते हैं ना, वो क्या सोचते हैं, रास्ते पे चल रहे हैं, कोई लोग बैठा है उधर बात कर रहे हैं, तो वो समझता है कि वो हो ना हो मेरी ही बात कर रहा है। कोई हंस रहा है तो वो समझता है कि वो मुझे देख के ही हंस रहा है। तो छोटी-छोटी बातों पर भी उसका असर पड़ जाता है। इतना ही नहीं, कहीं, कहीं पुलिस जा रहा है तो वो ये सोचता है कि ये पुलिस मेरे लिए ही आए हैं, मुझे पकड़ने के लिए आए हैं, तो इस तरह वो सोचने लगता है, तो वो पागल हो जाता है। तो इतना भी प्रभाव पड़ जाता है। तो इसका अर्थ ये है कि जो आदमी अपने मन के घेरे में ज़्यादा से ज़्यादा घिरा हो या मन के नीचे हो, जिसके ऊपर मन बैठा है जितना ज़्यादा, मन ने जिसको जितना दबाया है उसको ये चीज़ें उतना असर डालेगी। और जो मन के ऊपर चढ़ा है जितना, उस पर ये चीज़ें कम असर डालेगी। इसलिए भूत प्रेत सभी को नहीं लगता है ना। भूत प्रेत किसको लगता है? आप देखें, अगर भूत प्रेत सच में ही होते तो सभी को लगना चाहिए, मगर किसी को लगता है किसी को नहीं लगता। और जो जितना कमज़ोर आदमी है उस पर भूत प्रेत का असर ज़्यादा होता है। जो जितना विश्वास करता है इन चीज़ों पर, उसको ये चीज़ ज़्यादा असर डालती है। जादू टोना, किसी की नज़र लगना और ग्रह नक्षत्र इत्यादि। इसकी भी साइंस है, ग्रह और नक्षत्र का भी अपना एक साइंस है, भूत प्रेत का भी अपना एक साइंस है। वो चीज़ें आप पर कैसे प्रभाव डालती है इसका भी अलग एक शास्त्र है, है ना। जैसे कि ग्रह नक्षत्र का क्या अर्थ है कि आपका मन जब निर्मित हुआ, आपका शरीर जब निर्मित हुआ, उस वक्त ये विश्व की स्थिति कैसी थी, ग्रह किस जगह पर थे, तारा किस किस जगह पर थे, पृथ्वी और पृथ्वी सूर्य के, सूर्य को परिक्रमा करती है, तो उस वक्त पृथ्वी सूर्य के कहाँ पर थी, किस स्थिति पर वो घूम रही थी, उत्तर में थी, दक्षिण में थी, ऊपर थी, किस कोण में वो थी, तो ये स्थिति क्या थी, ये आपका मन बनने में ये चीज़ प्रभाव डालेगी। क्योंकि आपका मन जो निर्मित होता है, शरीर जो निर्मित होता है, वो तो बाहर से ही निर्मित होता है ना।
है ना। आपने खुद तो अपना शरीर बनाया नहीं, आपका शरीर तो बाह्य चीज़ों से बना। आकाश कहते हैं, पंचभौतिक चीज़ से शरीर बनता है, आकाश, वायु, जल, तेज, आकाश, अग्नि। तो ये चीज़ें शरीर को बनाती है, वह इन चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है उससे शरीर बनता है। तो जब शरीर बनता है उस वक्त आकाश की स्थिति क्या थी, अग्नि की स्थिति क्या थी, जल की स्थिति क्या थी, तो उससे आपका शरीर प्रभावित होगा, आपका मन भी उस उससे प्रभावित होगा। तो ये बात सच है, ग्रह नक्षत्र की स्थिति क्या थी उस हिसाब से आपका भाग्य, आपका शरीर बनेगा। और आगे आप किस सोसाइटी में पैदा हुए हो, आपके भीतर क्या-क्या विश्वास है, क्या-क्या कल्चर है, वो सब कल्चर आप पर प्रभाव डालेगा, क्योंकि उन कल्चरों पर आप विश्वास करोगे ना, तो ये विश्वास से ये सब चीज़ें आप पर प्रभाव डालती है। जो भूत प्रेत पर विश्वास नहीं करेगा उस पर भूत प्रेत का असर नहीं पड़ेगा। जो जितना ज़्यादा विश्वास करेगा उस पर भूत प्रेत का उतना असर ज़्यादा होगा। अब भूत प्रेत हो नहीं हो ये दूसरी बात है, आप पर असर पड़ता है, पड़ता है तो हो है, नहीं पड़ता तो नहीं है। इसलिए भूत प्रेत जैसी चीज़ है भी नहीं भी है। अगर आप पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता तो होकर भी उसका कोई मीनिंग नहीं है ना आपके लिए, तो इसलिए ये चीज़ नहीं है। ऐसे ही आप चाहते हो अगर कि आपके जीवन में कोई भी बाह्य चीज़ों का उपरी प्रभाव, नज़र इत्यादि, जादू टोना ना लगे, तो आपको ध्यान सीखना चाहिए। आपको अपने मन से ऊपर उठना चाहिए, निर्विचार होना चाहिए। विचारों के जंजाल के अंतर्गत ये चीज़ें आप पर प्रभाव डालेगी। इसलिए कहते हैं ना, जो गुरु के पास बैठते हैं, सत्संग करते हैं, ध्यान सीखते हैं, तो उनका पुनर्जन्म हो जाता है। उनको द्विज कहते हैं, ट्वाइस बर्न, दोबारा जन्म कहते हैं। क्योंकि पहला जन्म मन के द्वारा निर्मित हुआ है और उस जन्म में जो भी है वो सब मन पर बाहरी प्रभाव का असर के कारण वो जीवन बना है। मगर जब आप ध्यान सीखोगे तब आप निर्विचार स्थिति में जाओगे और बाहर के कुछ भी असर आप पर पड़ेगा नहीं, तो एक तरह से आपका दोबारा जन्म हो जाएगा। तो समझने वाली बात यह है, अगर बाह्य चीज़ों की प्रभाव आप पर ना पड़े ये आप चाहते हो तो आप ध्यान करो, ध्यान सीखो, गुरुओं के पास बैठो, सत्संग करो, थोड़ा निर्विचार की कला जानो।
मन के मन की चेतना को ऊपर बढ़ाओ, तो ये चीज़ें होकर भी आप पर कुछ भी इसका असर पड़ेगा नहीं। मित्रों, आज के लिए इतना ही। आप नए मित्र होंगे तो मैं सूचना देना चाहता हूँ, मेरे पास कुछ प्राइवेट गाइडेड meditation और गहन प्रवचन माला की वीडियोज है, वो आप मुझे ले सकते हैं। उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप पर चैट करें, उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।